हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक पंडित जी द्वारा बताई गई भविष्यमलिका में जो भविष्यवाणियाँ करी गई हैं वो एक पंडित जी बता रहे हैं, वो हम आपको इस वीडियो में सुनाएंगे, जिनमें उन्होंने बताया कि आने वाले समय में संसार में क्या क्या बहुत बड़े बड़े परिवर्तन होने वाले हैं। वो ऐसे ऐसे परिवर्तन जो आप शायद सोच भी नहीं सकते, आप लोगों को असंभव लगेंगे, वो सब पंडित जी ने बताया है भविष्यमलिका के माध्यम से। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आएगी वीडियो। तो पहले आप लोग वो वीडियो सुन लीजिए।
जैसे कि जब बड़ा भूकंप होगा, पृथ्वी 3 बार कंपेगा, 3 बार कंपलिंग और कंपन आएगा, 3 बार आएगा, एक बार, 2 बार और तीसरे बार। इसमें सूर्य देवता पश्चिम दिग पर उदय होंगे और पूर्व दिग पर अस्त होंगे। तो ये जो परिवर्तन होगा, इसकी परिवर्तन ये नियति का वाणी है। जब ये कलयुग के चलता है, कलयुग में क्या नाम चलता है? हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। ये कलयुग का महामंत्र जो भगवान के अवतार भगवान चैतन्य महाप्रभु ने सारा भक्त लोगों को विश्व को बांटा था। पर कलयुग जब चल जाएगा, ये सत्ययुग आएगा, सूर्य तो पश्चिम दिग में उदय होंगे, नाम भी परिवर्तन होगा। ये नाम क्या रहेगा? ये नाम उलट जपा जाएगा। जैसे कि राम हरे हरे राम हरे राम था, उसको कलयुग का बाद जो अनंत युग आएगा, जो भक्त युग, आद्य सत्य युग, जो संगम युग आएगा, उसमें महामंत्र क्या रहेगा? राम हरे कृष्ण हरे, राम हरे कृष्ण हरे, राम हरे कृष्ण हरे, अनंत माधव हरे हरे। तो अनंत यानी प्रभु, अनंत कोटि ब्रह्मांड का प्रभु, और माधव तो कृष्ण जी स्वयं भगवान का नाम, तो ये मिला के ये नाम रहेगा। और राम हरे कृष्ण हरे ये भजन लोग करेंगे, क्योंकि युग परिवर्तन के साथ वाणी और युग का मंत्र भी परिवर्तन होगा। और क्या होगा? जो समुद्र हम दिख रहे हैं वो सारे समुद्र की पानी मीठा बन जाएगा, क्योंकि ये स्वर्गपुर का जो सुख है, स्वर्गपुर में जिस नदी समुद्र है वो सब मीठा पानी आता है। तो जब स्वर्गपुर मर्त्य को आएगा तो स्वर्ग की सारे सुविधाएं, सुख सुविधा मनुष्य के पास रहेगा। किसी को रोग व्याधि नहीं रहेगा, कोई डॉक्टर मेडिकल नहीं रहेगा, और पानी जो समुद्र की पानी मानव समाज की उपयोग के लिए, कृषि कार्य के लिए भी उपयोग हो सकता है, इसलिए समुद्र की पानी मीठा हो जाएगा।
और सूर्य पश्चिम दिग में उदय होंगे। मनुष्य के आचार विचार व्यवहार कर्म ये सब बदल जाएगा। और क्या होगा? और सूर्य का जो रश्मि है, जो प्रखर रश्मि आज सूर्य देवता का हो रहा है, ये प्रखर रश्मि सूर्य देवता का नहीं रहेगा, क्योंकि स्वर्ग में जितना तापमान रहता है, जितना आनंद मिलता है, जो ठंडी मौसम आता है, सारा विश्व में ऐसा मौसम रहेगा। और भगवान की इच्छा से सूर्य देवता का किरण भक्त लोगों के लिए, मानव समाज के लिए आनंददायक होगा, कष्टदायक नहीं होगा। और चंद्र देव का जो किरण है, जो रश्मि है, वो ज़्यादा फैलेगा, ज़्यादा उज्जवल बन जाएगा, ज़्यादा आलोक प्रदान करेंगे चंद्रदेव। क्यों ना, जो नया सूर्य वो नया चंद्र को भगवान खुद स्थापन करेंगे कक्ष पथ पर, और उनको स्थापन करने के बाद सूर्य देवता का किरण जो आज जो गर्मी हो रहा है, जिसकी वजह से रोग बीमारी और सूखा बहुत कुछ समाज में परिवर्तन आता है, टर्नाडो होता है, बहुत कुछ होता है, पर सूर्य रश्मि शीतल बन जाएगा और मनुष्य समाज को सुख शांति देगा। कोई एयर कंडीशन का जरूरत नहीं पड़ेगा, कोई फैन का जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसी हिसाब से प्रकृति और पंचभूत नियंत्रण में रहेंगे और सत्य के नियंत्रण में मानव समाज को सुखदाता होता है तो सुखदाता होंगे। और चंद्रदेव का जो रश्मि है, जैसे कि हम दिन में इलेक्ट्रिक, दिन में हम सूर्य रश्मि से इधर उधर घूमते हैं, कहीं जा सकते हैं, हमको आलोक का जरूरत नहीं पड़ता, Light का जरूरत नहीं पड़ता है। उसी हिसाब से चंद्रदेव का रश्मि इतना उज्जवल होगा, पर शीतल होगा, पर उज्जवल होगा। तो दिन में जैसे हम काम कार्य करते हैं, रात में भी ऐसे काम कार्य करेंगे। कोई इलेक्ट्रिक Light, कोई स्ट्रीट Light, कोई Light का जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो सत्ययुग का प्रभाव है। तो इंसान और मनुष्य समाज के लिए पॉल्यूशन नहीं रहेगा। और क्या होगा, ये जब चंद्रदेव सूर्यदेव का जो रश्मि परिवर्तन होने के बाद क्या होगा, जो कृषि कार्य जो होगा वो कृषि कार्य बहुत अच्छा कृषि होगा। एक महीने में एक जमीन में गेहूं या धान उगल सकता है। एक महीने में धान और गेहूं प्रोडक्शन हो सकता है। अभी 4 महीने लगता है, 3 महीने लगता है, 6 महीने लगता है, पर एक महीने में प्रोडक्शन होगा। और जितना चाहे जरूरत है मानव समाज का, उससे कहीं ज़्यादा प्रोडक्शन होगा।
दिन में बारिश नहीं होगा, क्योंकि सत्ययुग का प्रभाव। दिन में बारिश नहीं होगा, रात को बारिश होगा और भक्त लोग आनंद में अपने सोने के बाद और सुबह जब उठेंगे तब बारिश नहीं रहेगा। कृषि कार्य करने के लिए कोई बाधा नहीं आएगा। राज कार्य और देव कार्य किसी भी कार्य करने के लिए मनुष्य को छतरी लेके जाना नहीं पड़ेगा। बारिश दिन में कभी नहीं होगा, जब भी होगा तो रात में होगा, क्योंकि ये प्रजा हित में शासन होगा और राम राज्य होगा। तो ऐसे समाज में कितने कई परिवर्तन हो सकता है। जब सत्ययुग आएगा तब इंसान में कोई रोग बीमारी नहीं रहेगा। तो महापुरुष अच्युतानंद ने इसके बारे में लिखे हैं, आद्य सत्ययुग प्रकाश होइब कली काल घुंची जीव। यानी सत्ययुग का शुरू संगम युग, जिसको हम संगम युग बोलते हैं, और सत्ययुग से पहले आद्य यानी जो प्री सत्ययुग शुरू होगा, उस युग को हमारा मालिका शास्त्र के हिसाब से अनंत युग बोलते हैं। और अनंत युग जो आता है उसी युग में क्या होगा बीमारी के बारे में महापुरुष अच्युतानंद ने लिखे, आद्य सत्ययुग प्रकाश होइब कली काल घुंची जीव, खाइले बोहिले न सरिब भाई अक्षय अभय भंडार। यानी जब आद्य सत्ययुग शुरू होगा कली, तब ये समाज से विश्व से दूर हो जाएगा। आद्य सत्ययुग प्रकाश होइब कली काल घुंची जीव, यानी कली ये दुनिया से सफा हो जाएगा उसका।
सो गाइज, आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए और किस चीज़ के बारे में आप लोग जानना चाहते हैं। सभी सोशल मीडिया हैंडल के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। मेरे Instagram हमारा कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे आके पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रब रखा।